आज हम करते हैं माया में आगे लास्ट सेशन में हमने किया था बेसिक ऑफ रेगिंग आज हम करते हैं एक्सप्रेशन एडिटर को और आगे हम किसी की रोटेशन को किसी और से बाइंड करेंगे इसको कर रहा हूं में एक्स्ट्रूड और यहांसे की फेस आफ तरके छोटा कर दो कि एक दूसरे के बीचे में फसाद हो इसको कि एक रोटेट हो दूसरे को और लेके रोटेट हो इसको नाम दो S1 इसको नाम दो इसको रोटेट करें तो यह भी रोटेट हो तो उसके लिए पहले फ्रीज कर लें ना फ्रीज इनिशल वैल्यू बना देना अब क्या करो यहां से ओपन करो एक्सप्रेशन एडिटर अब टाइप करो S1 डोट रोटेट वाई एक्सिस अगर आप टाइप नहीं करना चाहते तो आप क्या कर सकते हो इस वन सेलेट करके यहां पर इसके रोटेट आ गये हैं एट्रिब्यूट्स आ गये हैं यहां से वह वह अफिलोट होगा सब्सक्राइप मैं यसको रोटेट करूंगा रोटेट नहीं होगा क्यूंकि चाहिए जिए तो तो उल्टा चल रहा है इससे रोटेट करने पर उल्टा रोटेट हो रहा हूँ तो यहां माइनस दाल दोगे तो एक दूसरे के अपोजिट चलेंगे अब देखो क्या होगा कि समझ आया अब ऐसा लग रहा नहीं कि वह उसको घुमार है जो कि ऐसा नहीं है यह एक्स्प्रेशन बाइंड हो रखे हैं अब आए अब हैना सभी चीज़ एक्स्प्रेशन अब वह गुम रहा है तो इसे घुमार है अब करते हैं इसी टेक्निक से किसी गेट का लोग बनाते हैं मालो गेट का लोग भूमा और गेट खुल गया है है यालाव यालाव याल शूड़ कर दो अंदर के साइड box ले लो एक झाल कि हम मैं चाहता हूं यह अंदर से बाहार हो जो लोग अंदर बाहार होता है न ऐसे कि हुआ हुआ है कि हुआ ही इसको रोटेट करने पर यह अंदर बाहर हो और इसकी लिमिट लग जाए कि यह 45 टिग्री से ज्यादा ना खुले पहले तो दोनों को फ्रिज कर दो इसकी लिमिट कैसे लगाएंगे लिमिट कंट्रोल में जाके रोटेट में लगा दो कि यह माइनस 45 से प्लस 45 तक ही रोटेट हो और यह माइनस 45 प्लस 45 से ज्यादा रोटेट नहीं होगा इसको नाम देदो लॉक इसको नाम देदो बॉक्स प्रोनों के पिविट पॉइंट सेंटर में गर दो सेंटर पिविट से इसका जैड एक्सिस इसका जैड एक्सिस हमें कंट्रोल सी गिया और इसके रोटेट वाई से हमें इसका रोटेट एक्स वाइंट कराना है वाई नहीं अब देखो मैं इसको रोटेट करूंगा वह बाहर जा रहा है पर स्पीड देखो कितनी तेज है स्पीड कम करने के लिए आप डिवाइड बाई लगा दो मां लोग करके देखते हैं और कम करना पड़ेगा समझ आया तो बन गया दौर का लॉप एक्स्प्रेशन एडिटर बहुत काम की चीज़ है तो आज इतना करो एक्स्प्रेशन एडिटर से नेक्स लास में हम ड्राइवन की करेंगे जो इससे भी जादे इंपॉर्टेंट चीज़ है प्राइवन की चीज़ है